पता है जब शेर झपट्टा मारता है तो सामने वाला खत्म ही हो जाता है, घायल होने का तो काम ही छोड़ दो।
और जब शेर की बात कर रहे हो तो मैं बता दूं आपको कि भाई शेर कितना भी झपट्टा मार ले, उसको जब काबू में लाना होता है ना, उसको एक इंसान ही गले में पट्टा डाल के टहलाता है, ठीक है ना। तो ये भाई शेर वाली बात का जवाब हो गया आपका।
आसमान में थूकने वाले को शायद ये पता नहीं है कि पलट के थूक उन्हीं के चेहरे पर गिरेगा।
सर्वप्रथम ये लोग वहाँ पर जाते हैं क्योंकि इनको भूत दिखाई देता है हर जगह, लेकिन मैंने अब तक जो भी इनके वीडियोस देखे हैं उस पर भूत, इनका बनावटी भूत ही नज़र आता है। शो करते हैं यहाँ पर भाई कोई है, फलाने का साउंड आ रहा है, बच्चा रो रहा है, कब्र खुदी जा रही है। इन्होंने चैलेंज जिसको दिया है तो वो खुद ही इनको जवाब देंगे। फिलहाल मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू इनकी क्या है, इनके वीडियो शुरुआत होने से पहले ही चालू हो जाती है हरकतें। यार कोई साउंड आ रहा है, यार तुम्हें ऐसा लगा क्या, यार तुम्हें ऐसा लगा नहीं वो कोई खड़ा है, वो देखो दूर पे कोई दिख रहा है, अरे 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 ये क्या। और जो दिखेगा नहीं तो बिकेगा नहीं। मैं बार बार कहता हूँ जो दिखेगा नहीं वो बिकेगा नहीं। तो ये मैटर था, ये लोग गए भाई, इनकी नौटंकी जो है चली वहाँ पर, और उसके बाद इनको जो है करारा जवाब मिल गया। शेर जब झपट्टा मारता है वो तो बोल दिया अपने आप को। नमस्कार मित्रों, मैं नंदन वाजपेयी हाजिर हो चुका हूँ आप सबके समक्ष। आप सब मेरे भाई, मेरे मित्र जितने भी हो, आप सबके समक्ष एक नया एनालिसिस वीडियो लेकर के आया हूँ। और इस वीडियो में नया क्यों कहूँ यार, अब तो एनालिसिस करना काम ही है अपना। तो इस वीडियो में ये जो है थंबनेल तो आपने देखा ही होगा कि मैं बात करने वाला हूँ इन भाई की जो आजकल बौखला गए हैं काफ़ी, क्योंकि इनको अपने जो है जो एक्टिविटीज़ ये शो करते हैं उस पर इन्हें डर है अब कि मतलब ये जो भूतिया हरकतें शो करते हैं तो कहीं ना कहीं से इनकी ये मंडी ठंडी ना हो जाए, इस वजह से। तो आइए बढ़ते हैं इनकी बातों को लेकर के जो आजकल कंट्रोवर्सी सी मचा रखी है इन्होंने। और एक तरफ है SACHTIWARI यानी कि मिस्टर SAGAR TIWARI, एक तरफ है ये भाई साहब, और एक तरफ है हम, और एक तरफ हैं the real one mister Deepak Verma. तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने हम तीनों लोगों को टारगेट कर दिया है इसमें। हालांकि इन्होंने किसी का नाम नहीं लिया है, ये अच्छी बात है, लेकिन ये महसूस करा जा सकता है कि इन्होंने, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख रहा हूँ कि इन्होंने मेरे हिसाब से हमें ही टारगेट किया है। और मैं और भी बल्कि इसमें एक बात कहना चाहूँगा कि हमें ही क्या, इन्होंने कई लोगों को टारगेट किया इसमें, जो कि मतलब अपना कंटेंट जो है ठीक तरीके से बना रहे हैं, वो कहीं पर जा रहे हैं तो उतना ही फील करा रहे हैं जो कि रियल है, जो महसूस हो रहा है वही वो शो कराते हैं। अब बात करते हैं, इन्होंने वीडियो में आते ही जो है एक अल्फाज बोला कि भाई शेर जब झपट्टा मारता है तो वो सीधे जो है ख़त्म ही कर देता है। तो भाई ठीक है ना, मेरे हिसाब से ये शेर का झपट्टा नहीं है, ये लोमड़ी है, थोड़ा सा उछल गई ज़्यादा, ठीक है ना, पर भूल गई कि वापस ज़मीन में गिरना है। और अब आगे बढ़ते हैं कि मैटर ये कहाँ से चालू होता है। तो ये मुद्दा चालू होता है भाई, ये भाई जाया करते थे, कहीं भी चले जाते हैं, क्योंकि ये दिल्ली में तो बहुत सारी, मैंने सुना दिल्ली को तो जो है कई हॉन्टेड वालों ने तो बदनाम कर रखा है भाई। तो Delhi is a big place to shoot horror vlog और स्पेशली फॉर फेक व्लॉग। तो भाई ऐसा मत करो, मेरी ये अपील है सभी से है, कोई अच्छा दिखाए बुरा दिखाए नो मैटर, पर दिल्ली में इस तरह से गली गली जा करके कैमरा मत घुमाओ और भूत मत ढूंढो। बच्चों के घर में और, और बुजुर्गों के, कन्याओं के, महिलाओं के अगर इनके घर में बात घर घर अगर बैठ गई ना तो यार वो सच में ऐतिहासिक हो जाएंगी और आगे के लिए जो है जन, जनरेशन पे जो है बुरा इफेक्ट इससे पड़ता है। इन बातों को किनारे रखते हैं, ये एक अच्छी बातें हैं, अगर इनको फॉलो कर ले, सब सभी को करना चाहिए, मैं पर्टिकुलर इनके लिए नहीं बोल रहा हूँ। हाँ, मैं सब मैं मुद्दा पहले बता दूँ, ये गए थे वहाँ पर और इनको वहाँ पे बहुत सारे जो है साउंड सुनाई दिए, भूतिया जो है हरकतें दिखाई दी, और साउंड तो इनको हर वीडियो में सुनाई देता है, क्योंकि वीडियो चालू करते ही इनकी नौटंकी चालू हो जाती है कि भाई कोई साउंड आ रहा है क्या। पचास बार ये यही बोलेंगे, साउंड आ रहा है कोई, कहीं से कोई साउंड आ रहा है, लगता है कोई साउंड आया, इधर देखो कोई साउंड आया, मुझे मेरे पीछे पैरों की आवाज़ आई। ऐसा नहीं होता भाई। और खैर करना पड़ता है, मैं समझ सकता हूँ भाई, करोगे नहीं, दिखाओगे नहीं, जब दिखेगा नहीं तो बिकेगा नहीं, ये एक क्लियर सा मुद्दा है। तो इन्होंने ये सब चीज़ें करके वहाँ पर दिखाई और वहाँ पर उस लोकेशन को भूतिया घोषित कर दिया। ये था मैटर। अब बात करते हैं SAGAR TIWARI जी की, मिस्टर हैशटैग SACHTIWARI जी, जो कि वहाँ पर जा करके और इनके इस मिथ को क्लियर कर देते हैं। रात में बारह बजे भी, पहली बार वो बारह बजे रात में गए, रात में जाते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं और SAGAR TIWARI जी वहाँ नीचे भी उतर करके दिखाते हैं, हर तरीके से एक्सप्लोर करते हैं लोकेशन को, पर उनको भाई ना कोई वहाँ पर साउंड आता है, ना कोई फील आती है, ना कोई पैरों की आवाज़ और ना कोई बच्चे के रोने की आवाज़। इस तरह से वहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ। इवन ई एम एफ मीटर लेकर के भी जो है वो जाते हैं रात में, तो उनको कुछ भी ऐसा नहीं दिखाई देता है।
गूगल टाइम तीन बज के तैंतीस मिनट, थ्री थ्री थ्री।
तीन बज के तैंतीस मिनट सुबह के। बताते हैं कि रात को बारह बजे के बाद, एक बजे के बाद ये चीज़ें ज़्यादा इफेक्ट करती हैं। जिन लोगों के दिमाग में ये चीज़ें बैठी हुई हैं बस वो निकल जाएं, और जिस दिन वो निकल जाए ना उस दिन प्लीज़ मेरे को कमेंट करके बताना, जिस जिसको डर लगता है, जिस जिसको इस कॉलोनी या इस जगह के बारे में पता है, या जिस जिसको ये कहानियाँ पता है, वो प्लीज़ मुझे बताए कि डर निकल गया यार, मैं भी अकेला हूँ, ये भी अकेला है, हम दो जने हैं।
अब इनको तो बात हजम नहीं होगी, क्योंकि ये तो आपको भूतिया बता चुके हैं वो बात को, वो उस, उस लोकेशन को भूतिया बता दिया इन्होंने। तो इनको जब हजम नहीं हुई तो आज ये जो है दोनों बंदे जो हैं ये बौखलाए घूम रहे हैं, क्योंकि अब दोनों लोगों ने उस जगह को भूतिया घोषित कर रखा है। तो अब हुआ क्या, इन्होंने जो है चूँकि अपने उस ये ई एम एफ मीटर लेकर के इनका जो है एक भाई और है वो वहाँ पर जाता है और दोबारा जो है दिखाता है कि देखो भाई ई एम एफ में मेरे लाइट आ रही है, यानी कि भूत है यहाँ पर, यानी कि
वो आपके लिए मैंने कुछ रखा हुआ है, कोई कोई इसके पास आ सकता है, कोई बच्चा, कोई बेबी है, ये देखना आपके आपके मतलब की चीज़ है, आप इसके पास आओ। ओहो।
ये कोई वाइब्स है इधर, ठीक है, वाइब्स हो सकती मानते हैं भाई, लेकिन आपके मीटर में किस तरह से वाइब्स आती है वो मेरे को मालूम है, क्योंकि हकीकत बता दूं आपको, आपको मीटर के साथ खेलने की परिभाषा तक नहीं मालूम, उसका ए बी सी काका गागा कुछ नहीं मालूम है भाई। और रही मीटर की बात, Amazon, Clara, Flipkart, there are a lot of marketing places where you can buy this very easily. ये मीटर जो है बहुत बड़ी चीज़ है क्या यार, तीन से चार हज़ार के बीच की चीज़ हाथ में ले आए हो और एक बढ़िया सा आपको बहाना मिल गया है शूट करने का, कहीं भी चले जाते हो और बात करते हो और भूत बुला लेते हो और लाइट जलवा लेते हो। तो भाई इसके बारे में मैं एक वीडियो पर्टिकुलर बनाऊंगा और अभी नहीं बनाऊंगा, जब मैं खुद भी मीटर मंगाऊंगा मैं ज़रूर बनाऊंगा। और मैं बड़ी बात तो बोल नहीं सकता भाई, मेरे हाथ में मीटर नहीं तो मैं इस मुद्दे को नहीं ज़्यादा उठा सकता। तो जिस दिन मीटर होगा मैं ज़रूर दिखाऊंगा किस तरह से ये इवन स्पेशल की बात बता रहा हूँ, जो ये ज़बरदस्ती की जो बत्तियाँ जला देते हैं मैं इनकी बात बता रहा हूँ, क्योंकि इनको काखा गा ए बी सी भी नहीं मालूम मीटर की, और इनके हर मीटर पे जो है हर बार वीडियो पे इनके भूत ज़रूर हो जाता है, आता ज़रूर है। मतलब इंडियन पैरानॉर्मल जो सोसाइटी है वो भी अगर यार इनको देखती होगी तो वो हंसती होगी, और इस क्लिप में आप देख लो हंस भी रहे हैं भाई, उन्होंने साफ साफ बोला है।
तो ये जो काम कर रहे हैं आजकल बच्चे बच्चे करते हैं ग्रुप बना करके, भाई किस दुनिया में हो? Somehow they don't look professional at all. And I don't know why they call themselves a paranormal investigator. They are just damn a horror vlogger.
खैर कोई बात नहीं, मैं केवल इतना बोलना चाहता हूँ कि जो है भाई आपको अगर कोई जानकारी नहीं तो पहले इस चीज़ को, इस पहली चीज़ तो आप मालूम क्या कर रहे हो, आप आईपीएस को बदनाम कर रहे हो, इंडियन पैरानॉर्मल सोसाइटी को पूरी बदनाम कर रहे हो, तो ये करना ठीक नहीं है। आप लोकेशंस पे जाओ, इन्वेस्टिगेट करो, एक्सप्लोर करो, बुरा बात नहीं है। और फेक भी बनाओ यार, वो भी बुरी बात नहीं, ठीक है बनाओ, कंटेंट है, हम अपना काम करते, आप बनाते जाओगे हम उजागर करते जाएंगे, ये मेरा काम है। ज़रूरी थोड़ी है कि हम भी रात में जाकर उजा-, उजागर करें। और जिस दिन रात में जाऊंगा भाई सीना ठोक के जाऊंगा और गूगल टाइम दिखाऊंगा यार, मैं ऐसे जाऊंगा नहीं चुप्पे चुप्पे जा करके जो है चुपके और, अ, टाइम भी नहीं दिखाया और बना डाला, ऐसा नहीं है। और जब भी जाऊंगा तो ज़रूरी नहीं है कि मैं, मैं जब भी जाऊंगा मैं आपको वही फील कराऊंगा जो वहाँ मेरे साथ होगा, जो भी महसूस करूंगा। ऐसा नहीं है कि ज़बरदस्ती पेड़ हिला दिया और पीछे से जो है चप्पल ठोक दी और ताली ठोक दी, ऐसा काम नहीं करूंगा।
आजा फटाफट आजा फटाफट आजा, यहाँ से इधर से निकलते हैं, सीधा निकलते हैं यहाँ से।
ये क्या था?
पता नहीं क्या लगा तुम्हें?
मैंने कुछ अजीब सी आवाज थी।
फुल फुल दोनों हाथ के रोंगटे खड़े हैं और जाके वहीं पे हमको पैर दिखा था।
तो बस ये मैटर है। और उसके बाद फिर से जो है SAGARTIWARI जाते हैं और ओवरऑल उसको जो है इन्वेस्टिगेट कर देते हैं दिन में, वहाँ के राहगीरों से, पड़ोसियों से और, अ, हर तरीके से जो है वहाँ पर रोक करके लोगों से जो है वहाँ के निज निवासी जो हैं उनसे भी बताते हैं कि भाई ऐसा ऐसा है क्या, तो वो लोग खुला बोलते हैं भाई ऐसा कुछ नहीं है, कुछ बंदे आते हैं कैमरा ले करके और उल्टा सीधा जो है शूट करके चले जाते हैं, उन लोगों को कोई इस बारे में कुछ मालूम भी नहीं है। तो ये मैटर है। तो ये कुछ ना कुछ इनके वीडियोस में इस तरह की गतिविधियां दिखती रहती है। ये ज़बरदस्ती शो करते हैं यहाँ पर भाई कोई है, फलाने का साउंड आ रहा है, बच्चा रो रहा है, कब्र खुदी जा रही है। तो ये मैटर था। ये लोग गए भाई, इनकी नौटंकी जो है चली वहाँ पर, और उसके बाद इनको जो है करारा जवाब मिल गया। अब करारा जवाब कैसे मिल गया? क्योंकि SAGARTIWARI जो है वहाँ पर चले गए, मिस्टर SAGAR TIWARI वहाँ पर जाते हैं रात में बारह बजे। अब ये तो भाई जो है जा नहीं सकते क्योंकि ये सात आठ बजे शूट करने वाले हैं, बारह एक बजे तो जाते नहीं हैं, और जाते होते तो इनके किसी भी वीडियो पर इनका गूगल टाइम जो है आपको मिलता, लेकिन कभी नहीं मिला, ठीक है, और कभी मिलेगा भी नहीं। और अगर एक बार एक आध बार मेरे बोलने से मिल भी गया तो बस एक ही आध बार मान लो भाई, एक बार मशक्क़त करके चले जाएंगे, यार लाओ बहुत यार दिक्कत हो रही है, अब बना लिया जाए बारह बजे का, तो ये चले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन I think कि नहीं जाएंगे, ठीक है, ये फैक्ट है, ये नहीं जा सकते भाई, ये गल समझे, बातें कर सकते हैं।
तो SAGAR TIWARI यहाँ पर जो है बारह बजे रात को जाते हैं और वहाँ इन्वेस्टिगेट करते हैं, नीचे भी उतर करके जाते हैं, पर उनको वहाँ पर कुछ नहीं मिलता है। उसके बाद जो है ये भाई साहब दोबारा जाते हैं और तिबारा जाते हैं, तो दो दो तीन तीन बार दोनों लोग साथ में जाते हैं पर कुछ मिलता नहीं। तो अब होता क्या इससे, मार्केट में ये एक यूट्यूब एक मार्केट ही हो गई भाई। तो मार्केट में एक आ गया सच का साथी जो मतलब रियल फील दिखा रहा, और एक, एक ये ऑलरेडी पड़े हुए हैं जो बनावटी दिखा रहे हैं। तो आप लोग को मतलब अब जाहिर सी बात है जनता भाई सीधे जो है कब तक इनको मैं जो है बर्दाश्त करेगी। तो इनको अभी से ये खतरा भांप रहे हैं कि ऐसा ना हो यार कि ये जो है रियल दुकान जो, जो रियल वो आ गया है प्रोडक्ट मार्केट में, वो हमारे प्रोडक्ट को जो है दबा ना दे, है ना, ये रियल जो है फेक को जो है कहीं दबा के ना रख दे। तो इनको डर हो गया। अब जब डर हो गया तो बौखलाए फिरते हैं। अब बौखलाए फिरते हैं तो सीधे दोपहर में चले जाते हैं शीश महल पार्क, और वहाँ पर जा कर के ये जो है दुनिया भर की बात करते हैं। और वो इसलिए करते हैं ना क्योंकि इससे पहले जो है हमारे सागर भाई जो है दिन में भी जाकर इन्वेस्टिगेट और पूरा इनकी दुकान को बंद कराए वहाँ पर, कि भाई उन्होंने पूरी तरीके वहाँ के मोहल्ले वालों से, पड़ोसियों से, राहगीरों से, हर तरीके से बात कराई। और जब लोगों का, लोगों ने खुल के आश्वासन दिया, इवन वहाँ के जो शमशान के जो पंडित जी थे, प्रधान जी थे, उनसे भी जो है SAGAR TIWARI ने बात की, तो उनका भी कहना यही था भाई ये फर्जी के बंदे कोई आते हैं और शूट करके चले जाते हैं, अब प-, उन्हें तो मालूम नहीं कौन है, तो कहते हैं ये गलत जानकारी दे रहे हैं। तो उसके बाद से इनको जो है बौखला गए ये। अब बौखला गए तो कुछ मुंह से निकाल नहीं पाएंगे, तो आए और चालू कर दिया, भाई मैं से, शेर झपट्टा मारता है और फलाना। ओ भाई शेर जब झपट्टा मारता है वो तो बोल दिया अपने आप को शेर, पर मालूम है शेर को भी एक कॉमन इंसान ही गले में पट्टा डाल के टहलाता है, ठीक है ना। क्या यार, चलो खैर कोई मैटर नहीं है, आपका अपना कंटेंट है, कुछ भी बोलो, कुछ भी कहो, कुछ भी दिखाओ, मेरा अपना है, फलाने का अपना है जिसको टारगेट कर रहे हो, ठीक है। पर एनालिसिस करने वालों को टारगेट मत करो भाई। एनालिसिस केवल मैं कर रहा हूँ तो वही बता, मैं सबकी, सबके बारे में करता हूँ, केवल पर्टिकुलर आपको नहीं करता, ठीक है ना। मेरे सारे वीडियोस उठाओ और सबके बारे में कुछ ना कुछ कह रखा है, जिनको आप टारगेट कर रहे हो उनके बारे में भी मैंने बोल रखा है, और उनके, उनके, उनके वीडियो में भी मैंने क्वेश्चंस उठाए हैं। ऐसा नहीं होता है, मैं सबको जो है सबके अपने पॉइंट ऑफ व्यू सबके लिए रखता हूँ भाई, इसे इक्वल समझो। हाँ, आपको जो है क्लेम और कॉपीराइट और ये जो भी देना हो आप देख सकते हो आसानी से, मेरे को कोई मैटर, क्योंकि कॉपीराइट देने का सीधा सा मतलब आप, आप जो है मतलब मेरी बातों का आप जवाब दोगे नहीं तो कॉपीराइट ही दे सकते हो, पहले भी दे दिया आपने दो तीन बार।
कंटेंट पे खेलना है तो कंटेंट पे खेलो, आप जाते रहो, मैं घर बैठ के जो है नकाब उतारता रहूँगा, ये मेरा काम है। कभी फुर्सत मिलेगी तो मैं भी जाऊँगा यार, लेकिन जाऊँगा तो मैं कटोरी चम्मच नहीं दिखाऊँगा, वो खुला बताऊँगा कि भाई मैं आया हूँ, ये ये बात है, ये मेरे, मेरे को दिखा है और ये यहाँ पर कुछ महसूस नहीं हुआ है। अगर महसूस होगा तो वो भी सामने आएगा यार। इंसान के साथ जब कोई वाकया होता है कहीं पे ना, कोई साउंड आता है या कुछ भी आता है तो उसके चेहरे पे आ जाता है सब। अगर मैं डरूंगा तो मेरा चेहरे का एक्सप्रेशन डरावना हो जाएगा, मतलब डरा हुआ सहमा सा हो जाएगा। आप डर नहीं रहे हो और साउंड आ रहा है और बच्चा रो रहा है, कब्र फट रही है, ये हो रहा है, ग्रेवयार्ड से भूत आ रहा है, क्या मतलब है? क्या, क्या हलवा पूड़ी समझ रखा है क्या कि जो है लाइन लगाओ और जो है खाते चले जाओ? तो भाई मैं खुला चैलेंज दे रहा हूँ, ठीक है ना, कि जिसको टारगेट कर रहे हो, कभी जो जिस तरह से बोल रहे हो ना कि इंस्टाग्राम में मैसेज करो, तो भाई इंस्टाग्राम में मैसेज करता है वो बंदा, ठीक है, इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर चुका है, फ़ोन भी कर चुका है, पर दमखम नहीं है कि मैं फ़ोन उठा करके बात करो और उनसे बात करो और उनके साथ में बारह बजे जा करके वीडियो शूट करो। और अगर कर सकते हो तो बताओ, क्योंकि जिसके साथ करे भी हो उसका तो वीडियो डिलीट कर दिए हो, क्योंकि क्रेडिट उसको मिल जाता। एक बार तो कर चुके हो ना, और अच्छी तरह जानते हो मैं किसकी बात कर रहा हूँ, the real one mister Deepak Verma. तो अब उनका काम ख़त्म हो गया है, तो इसलिए किनारे हटा दिया उनको और उनका वीडियो भी डिलीट कर दिया है। और खुद जाओ ना फिर बारह बजे रात में। मैं पॉजिटिव एनर्जी दोनों को मानता हूँ, मैं निगेटिव एनर्जी और पॉजिटिव एनर्जी दोनों को मानता हूँ, ठीक है। मैं कभी नहीं कहता कि ये चीज़ नहीं होती है या प्रेजेंस ऐसी नहीं होती है। मैं हमेशा मानता हूँ कि जी हाँ, प्रेजेंस होती है और ये सब चीज़ें विद्यमान है यार, ऐसे ही नहीं हम लोगों के समक्ष ये सब चीज़ें आई हैं। लेकिन मैं उन लोगों के विपरीत ज़रूर हूँ थोड़ा सा जो ज़बरदस्ती का जो है किसी भी लोकेशंस को यार ए, मतलब वहाँ पर घोस्ट बोल देते हैं। पहली चीज़ तो भूत शब्द का इस्तेमाल करते हैं वो बार बार, इनको भूत ही नहीं मालूम क्या होता है। वो जो बचपन से अभी तक बड़े बड़े रीछ वाले भूत देखते चले आ रहे हैं अपने वीडियोस में, पिक्चरों में, फिल्मों में, उन्हें ये भूत समझ बैठे हैं, जबकि पैरानॉर्मल एक्टिविटी जो होती है वो कुछ अलग ही मुद्दा होता है। चलिए मैं इन बातों को बाद में रखता हूँ, पहले इस भाई की बात उठाता हूँ। अभी दूसरी बात उठाते भाई, कोई तमाचा नहीं मारा है आपने, ठीक है ना, और ना कोई झपट्टा मारा है, कोई बड़ा काम नहीं हो गया है। मैं अभी सब यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ। अभी आप दूसरी बार जो है बोल रहे हो कि दूसरों के, मतलब मेरे को नहीं बोला आपने, और बोला भी हो तो मैं मैं तो जवाब दे ही रहा हूँ। आपने जिस बंदे को टारगेट किया है भाई, तो मैं उसकी तरफ से यहाँ पर उसका पक्ष भी रख रहा हूँ और अपना पक्ष भी रख रहा हूँ, और ऐसे तमाम लोगों को पक्ष रख रहा हूँ जिसके खिलाफ जो है ये आवाज़ उठा रहे हो या इस तरीके की बात कर रहे हो। फेक ब्लॉगर जिन्हें बोल रहे हो, फेक होकर के फेक अदर को बोल रहे हो, वाह।
तो जो कह रहे हो कि दूसरों के कंधे पर बंदूक रख करके मत आगे बढ़ो, तो भाई इस क्लिप में आप लोगों को मैं दिखाना चाहूँगा कि कि आप दूसरों की बात कब से करने लगे। सबसे ज़्यादा कंधे दूसरों के आप ही ने इस्तेमाल किए। और मैं अपने कंधे की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अपना क्रेडिट मैं लेना छोड़ दिया, मैंने वहाँ से ख़त्म ही कर दिया, मैंने जो कुछ हुआ सो उसको मैं भूल गया, मिट्टी को मिट्टी के हवाले कर चुका हूँ। लेकिन यहाँ पर मेरे ना कि सिर्फ मेरे बल्कि मे, मेरे को छोड़ो, किसी और के कंधे पर जो है सी, सीने पर जो है कंधे पर जो है रख करके बंदूक आगे बढ़ गए हो, ठीक है, अच्छी बात है, बढ़ना भी चाहिए। लेकिन ये कहते क्यों हो कि किसी का कंधा मेरे को नहीं मिला? भाई चलो मेरी मेरा नहीं मिला कोई बात नहीं, मैं मेरे को मत मानो, मेरा तो एक्सेप्ट नहीं करना है, लेकिन जिसका मिला उसको तो मत भूलो भाई, बड़ा दुखी हो जाएगा, आपका मित्र है वो, और उसने कंधा ना दिया होता तो यहाँ तक ना पहुँचे होते। पर वही बात है ना कि गलत कंधा मिल गया आपको, कंधा मिला आपको और बंदूक रखी आपने। तो भाई इस क्लिप को देखिए, ये भाई ने जो है सबसे पहला कंधा जो है अपने ही साथी का जो है इस्तेमाल किया और कह रहा है आज कि मेरे को जो है मतलब दूसरों को बोल रहा है कि दूसरे के कंधे पर जो है आगे मत बढ़ो, ये है वो है। तो इसे भी आप देख सकते हो,
नमस्कार दोस्तों, THE REAL REVEALED के एक और न्यू एपिसोड में आपका स्वागत है। रात में जाओ, रात में जाओ, रात में जाओ, क्या मिलेगा रात में? आ गए जी दिल्ली कैंट की मोस्ट हॉन्टेड लोकेशन पर कोई है खास जिसको आज THE REAL REVEALED लेके आए चैनल। तो ये है, आप मिलिए इनसे। भैया अपने चैनल के बारे में बताएं प्लीज।
भाई मेरा चैनल का नाम है ओम व्लॉग्स और भाई है ना मैसेज कर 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 करके भाई आप जाते हो वीडियो बनाने रात में सच में अकेले जाते हो नहीं जाते हो, तो भाई ने मुझे चैलेंज किया और इन्होंने मुझे किया तो मैं क्यों छोड़ दूँ, मैंने भी कर दिया।
वो कौन सा कंधा है। फिर उसके बाद आप एक बात कह रहे हो कि जितने भी एनालिसिस बनाने वाले हैं, तो I think कि एनालिसिस मैं कर रहा हूँ यहाँ पर, और हो सकता है अब और भी लोग आ गए होंगे एनालिसिस करने वाले, और उन सभी का मैं स्वागत करता हूँ अगर वो अच्छी तरह से एनालिसिस करते हैं, पॉजिटिव वे पर करते हैं। तो जो आपने बोला अभी कि जितना भी एनालिसिस करने वाले हैं भाई दम हो तो 12 बजे रात में मेरे साथ में वीडियो शूट करो, ये आपके बोल हैं। तो मैं आपको बता दूं भाई कि बोलना आसान होता है यूं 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 यूं, ठीक है ना, और बोल दिया आपने, पर खुद भी अभी तक कहीं 12 बजे रात में गए हो?
नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका स्वागत है। और मेरे पीछे आप देख रहे हैं एक जाना माना चेहरा, आपका ही चहेता टेक फॉर नेट के नंदन वाजपेयी जी। और आज जिस जगह हम आए हैं वो है दिल्ली की मोस्ट हॉन्टेड लोकेशंस। आपको मैं दिखाना चाहता हूँ दिल्ली की मोस्ट हॉन्टेड लोकेशन को आप देख सकते हैं। ये है वो बैक साइड की रोड और ये है वो रास्ता जो आप जानते हैं दिल्ली कैंट। दिल्ली कैंट का ये रास्ता जो है यहाँ पे वाजपेयी जी को हम लेके आए हैं। इनके
और अगर गए हो तो उसके क्लिप दिखाओ। कभी गूगल टाइम शो किया है किसी वीडियो में?
यूं ही बोल देते हो बस बारह बजे जाने को। और दूसरी चीज़ कह रहे हो कि इंस्टाग्राम पर जो है मेरे मैसेज करे जिसको चलना हो मेरे साथ बारह बजे। तो भाई आपको बता दूं, बड़े बड़े यूट्यूबर्स जो हैं, जिनको जिनको आप टारगेट कर रहे हो, उन्होंने खुद ही आपसे जो है मतलब सीना ठोक के बोला है और फ़ोन भी किया आपको, लेकिन आपको फ़ोन नहीं उठाना उनका, क्योंकि आप खुद ही नहीं जा पाओगे बारह बजे, और बारह बजे के बाद जा, जा ही नहीं सकते हो। तो सीधी सी बात है, ऐसी बात मत बोलो जो किसी को पिंच करे। जो काम खुद नहीं कर सकते हो वो दूसरा अगर कर रहा है तो उसको चैलेंज मत करो यार। और वो तो उसकी ऑलरेडी वीडियोस में सब, उसको क्या बता रहे हो बारह बजे जाने को, जो हर वीडियो में जा रहा है बारह बजे।
गूगल टाइम तीन बज के तैंतीस मिनट, थ्री थ्री थ्री, तीन बज के तैंतीस मिनट।
और बारह ही बजे नहीं, वो तो एक एक दो दो बजे ये सभी गए हैं भाई। तो ऐसी बात कोई ना करूँ, कोई मतलब नहीं बनता है। और बताएं आपको एक पॉइंट, एक जगह बंदा बोल रहा है कि रोकने से भूत नहीं मिलते, किसी को रोक करके बात करा देने से भूत नहीं मिलते। भाई आपने जिसे रोक लिया है, बात करा दी है, क्या उन्होंने भूत दिखा दिया आपको?
एक बार नाम है इनका, क्या नाम बताया था? मोहम्मद कासिम। मोहम्मद कासिम जी है हमारे साथ और ये यहीं पे रहते हैं। कासिम जी, कितने टाइम से आप यहाँ पे रहते हो?
मेरे को तो नहीं वीडियो में दिखाई दिया कहीं भी, कोई भूत दिखाई दिया हो तो बताओ। और एक और बता दूं आपको बात, जब उसने, जब उनसे आपने ये बात पूछी है ना कि कभी आपने भूत वूत देखा, तो उस जगह पर सीन कट कर दिया आपने, क्योंकि उस बंदे का मतलब मालूम क्या था, वो कहना चाह रहा था नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं दिखा मेरे को, लेकिन उसके बाद सीन आपने कट किया, उसे कुछ समझाया और फिर उसके बाद बोल दिया उसने कि हाँ मेरे को कुछ दिखाई दिया शैतान ऐतान। तो वहाँ पर चार मिनट पे आपका जो है सीन कटा हुआ है भाई, सब लोग देख लो जा करके,
जी, यहाँ पे जैसे आप घूमते फिरते कभी आपको कोई चीज नजर आई है यहाँ पे?
यार जब बाई चांस कभी आता हूँ तो डर सी लगते हैं यहाँ।
जी, यहाँ पे जैसे आप घूमते फिरते कभी आपको कोई चीज नजर आई है यहाँ पे?
यार जब बाई चांस कभी आता हूँ तो डर सी लगते हैं यहाँ।
ठीक है ना। वो उतना सीन कट करके जो है फिर दूसरा सीन ऐड किया है, तो वो सीन जो कट किया है उस ब्रेक में आपने क्या किया है ये दुनिया समझदार है, उसको किस तरह से आपने बता दिया है ये सबको मालूम है। चलो खैर कोई बात नहीं, आपका अपना कंटेंट है, आप हल्ला मचा सकते हो, शोर करना आसान होता है, करके दिखाना मुश्किल होता है। और मैं आपको बता दूं यार, मैं अभी एनालिसिस करता हूं घर पे बैठ के, ये मेरा कंटेंट बन चुका है। एक्चुअली लोग मुझसे बोल रहे हैं ये चीज़, ठीक है ना। अपनी मतलब ज़बरदस्ती का किसी को टारगेट करना अपना काम नहीं है। और जिसके बारे में भी सवाल उठाने होते हैं भाई खुल के उठाता हूँ ना, मेरा कोई यहाँ सपोर्टर है और ना कोई मेरा विद्रोही है। अगर मेरे को गलत नज़र आता है तो चाहे वो जो है बहुत बड़ा कोई क्रिएटर हो, चाहे छोटा क्रिएटर हो, चाहे मध्यम वर्गीय हो, मैं सब पर सवाल उठाता हूँ। कहीं भी गलत अगर मेरे को मिलता है तो, तो मेरे को अगर कहीं गलत मिलेगा तो मैं सवाल उठाऊंगा भाई। और उठाएं आप मेरे पीछे पिछले वीडियो देख लो, जिस बंदे को आप टारगेट कर रहे हो, इवन मैंने उसको भी जो है उसके वीडियो में भी मैंने सवाल उठाए हैं, पर अगले ने कभी बुरा नहीं माना।
और मान भी जाएगा तो भाई मेरे को तो गम नहीं है ना, मैं तो सवाल उठा ही रहा हूँ, पर तारीफ भी करता हूँ अगर कोई अच्छा काम करता है तो। ऐसा कुछ करो कि तारीफ करूँ, कटोरी चम्मच मत गिराओ। और ये जि, जिस तरह की दम की बात कर रहे हो ना कि दम हो तो मेरे साथ बारह बजे रात में चलो, भाई ये रही आपकी दम। ये स्क्रीनशॉट देख लो किस तरह से ईएमएफ मीटर पे जो पैरानॉर्मल एक्टिविटी से बात करते हो ना, और नीचे जो है गद्दों के बीच में जो है जो फ़ोन घुसेड़ा रखा है उसको मैं जूम करके यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि ये लाइट ब्लिंक किस तरह से हो जाती है आपकी। और किसी दिन प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है ना। पैरानॉर्मल, और आपको बता दूं यार, ये पैरानॉर्मल साइंस वालों का आप मजाक बना रहे हो। वो एक संस्था, मतलब भारत का जो है बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है वो, उसको मजाक बना दिया आपने। मालूम ही है आपको पैरानॉर्मल साइंस होती क्या है, उसका एबीसी भी मालूम है आपको। ईएमएफ मीटर लिया और कहीं भी जाना चालू कर दिया, बात करना चालू कर दिया आपने। इस तरह से बात की जाती है क्या? ऐसा नहीं होता है। उसके लिए जो है अनुभव कमाना पड़ता है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये आप खुद कहते हो, आप ही ने बोला है ना कि भाई कुछ कमाना पड़ता है, दुकान जाना पड़ता है और लाना पड़ता है। तो वही मैं बता रहा हूँ कि कमा लो, अनुभव कमा लो। इवन कभी आप उस आईपीएस के साथ एक दिन जो है कुछ समय व्यतीत करो जा करके, उनसे सीखो कैसे कम्युनिकेट करना होता है, क्या क्या जो है इक्विपमेंट लगते हैं, किस तरीके की डिवाइसेस और किस तरीके का जो है मतलब किस तरह से उनको जो है बुलाया जाता है, उनसे किस तरह पेश आया जाता है, जो स्पिरिट्स होती हैं, जो भी होती हैं, जो भी एनर्जीज होती हैं। आप तो सीधा भूत बोल देते हो, और भाई भूत नहीं आता उस पर, ईएमएफ पे, ठीक है ना, ऊर्जा होती है इस तरह से। और ये गद्दों के बीच वाला जो ये स्क्रीनशॉट है, ये जूम करके आंखें फाड़ के देख लो कि गद्दों के बीच में फ़ोन क्यों रखा हुआ है। और फिर कहते हो इतनी लाइट जल जा, और उतनी नहीं जलती है, कभी कभी पांचों जल जाती है। क्या नौटंकी बना रखी है। और भाई एक चीज़ और बता दूं, आपका जवाब मैं कम, इन भाई को देख लो अच्छी तरह, हर आदमी इनको जान चुका है आज की डेट में, और सुन लो क्या कह रहे हैं। तो ये आप जैसे लोगों को जो है आईना दिखा रहे हैं ये, चूँकि पी I P S से जुड़े हुए बंदे हैं ये।
तो ये जो काम कर रहे हैं आजकल बच्चे बच्चे करते हैं ग्रुप बना करके, भाई किस दुनिया में हो।
आईपीएस का तो मजाक मत बनाओ भाई। और आखिरी में एक बात और बोलना चाहूँगा भाई, ये जो आठ छेद और दस छेद करने की बात कर रहे हो ना कि इंसान के शरीर में कितने छेद होते हैं,
ऊपर वाले ने इंसान के शरीर में नौ छेद किए हैं, दो कान के, दो नाक के, दो आंख के, एक मुंह का। बाकी के दो तू जानता है। सपने में भी गलत सोचा ना, दसवां छेद कर दूंगा।
तो आपने बोल रहा है ना कि आप आखिरी में बोले हो कि मैं जो है दो छेद एक्स्ट्रा कर दूंगा, और मैं आप, मैं आपको बता दूं भाई, मैं छेद नहीं करूंगा। मैं जो वो वाले दो छेद होते हैं ना जिनकी आप बात कर रहे हो, मैं वो भी बंद कर दूंगा। अब आगे बढ़ते हैं, मैं अपना तर्क वितर्क थोड़ा सा कर लेता हूँ। ये तो पॉइंट रहे, मैंने पॉइंट उठाए ये। अब मैं बात करता हूँ आपसे पर्टिकुलर। आप कहीं भी जाना चाहते हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, आप फील कराओ। और आप बोल रहे हो ना कि मैं यहाँ पर दिन में आया हूँ, दिन में भी आपको महसूस होना, महसूस हो, मतलब आप कर रहे हो कहीं मुझे कोई पकड़ ना ले, ये शीश महल और शालीमार पार्क में जो है बैठ गए हो जा करके, ऐसा नहीं होता है। उन भाई साहब को आपने जिनको दिखाया है, ठीक है, मान सकते हैं यार, ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने आज फिल्मी दुनिया को, चलचित्र को देख करके जो है इन चीज़ों को जो है मन में बिठा लिया है कि हाँ भाई भूत होता है और फलाना होता है और मैंने होते हैं। लेकिन ये थोड़ी मतलब होता है यार कि जो है आप कुछ भी बुलवा दोगे उनसे, कटोरी चम्मच गिराने को दिखा दो कुछ भी, ये नहीं मतलब होता ना, ऐसा भूत नहीं होता। तो अब मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर सागर भाई को टारगेट करने का मतलब मालूम आपको क्या है? ये कहानी जो है स्टार्ट होती है, आपको ले चलते हैं सीधे पॉइंट पे। तो ये कहानी स्टार्ट होती है इनके तरफ से। फर्स्ट टाइम जब ये गए थे तो इनका कहना है कि इनको यहाँ पर पीछे कोई बच्चा दिखाई दिया था। अब फिर उसके बाद दूसरे वीडियो में जो है कोई औरत यहाँ पर इनको जो है बुलाती है मगर जाने का नहीं।
बुलाती है मगर जाने का नहीं।
और एक बार ये इवन ये भी बोल रहे हैं कि बच्चा रो रहा है, बल्कि आवाज़ भी दिखा रहे हैं कि बच्चा रो रहा है यहाँ शमशान घाट में।
हम आवाज आ रही है यार। हाँ बिल्कुल क्लियर आई यार। पापा आई ना?
ओ मेरे भाई, बच्चा रोता नहीं है, ठीक है ना, और वो बहुत जगह रुला चुके हो बच्चे को। मैं आपके साथी वाले वीडियो को देख चुका हूँ, बहुत जगह रुलाता रहता बच्चे को। अभी अगला वीडियो उसका भी लाऊंगा, थोड़ा सा तर्क वितर्क उस पर भी रखूँगा। आपको जाना है आप दिन में दोपहरी में चले जाओ, सुबह पाँच बजे जाके शूट कराओ, दस बजे चले जाओ, बारह बजे दोपहरी में चले जाओ, कोई मतलब नहीं है। और भाई भूत होते हुए भी जो है अगर आपको भूत दिखता है तो भाग खड़े होना चाहिए ना। बच्चे की आवाज़ आई वहीं रुके भी हो, क्यों ऐसी जगह को बदनाम करते हो जहाँ पर लोगों का जो है आवाजाही बनी रहती है दिन रात। बच्चे, बुजुर्ग, महिलाएं, लड़कियां सब उस रास्ते से निकलते हैं। ऐसी जगह को बदनाम करने में अच्छा लगता है क्या? और भूत भूत पूरे दिल्ली में चिल्ला रहे हो, पूरी दिल्ली को भूता बना दोगे क्या? मैं दिल्ली का नहीं हूँ, फिर भी दिल्ली का भला चाहता हूँ यार, राजधानी है। इस तरीके से अगर भूतिया दिल्ली हो गई ना तो भाई आप लोग नहीं समझ रहे हो क्या हो जाएगा। भारत के बाहर जो भी जो मुल्क होंगे वो हंसेंगे यार आप लोगों पे, क्या बना के रख दिया दिल्ली की गलियों को।
सबसे ज़्यादा आप आज की डेट में यूट्यूब पर चैनल देखोगे ना, जितने भी हॉन्टेड चैनल्स हैं हॉरर टाइप के, वो कोई भी हो, अच्छा बना रहा हो बुरा बना रहा हो यार, सबके सब ये दिल्ली की लोकेशंस पर ही जाते हैं। सबसे पहले सबसे मतलब सबसे ज़्यादा लोकेशन दिल्ली की ही पड़ी हुई हैं। शर्म आने वाली बात है। लेकिन उनकी तारीफ भी करता हूँ जो दिल्ली से हट के भी निकलते हैं, बाहर राज्यों में जाते हैं और दूर दूर जाते हैं, दिखाते हैं, उनकी तारीफ है भाई। उन्होंने तो दिल्ली की लोकेशन सिर्फ इस वजह से पकड़ी आप लोगों की वजह से। आप वहाँ पे जाके भूत पैदा करते हो, फिर वो वहाँ जा कर के भूत को हटा देते हैं। तो हटाना, हम कहते हैं अगर प्रेजेंस है भी यार तो क्यों चिल्लाना भूत है? बच्चे डरेंगे नहीं कि आपका वीडियो देखेगा कोई उस रास्ते पे जाने छोड़ देगा? तो ये नहीं करना भाई। So hope to see you again so long with another content. Nandan Vajpayee.